दोस्तों, अगर आप एक CSC सेंटर संचालक है, अगर आप एक कॉमन सर्विस सेंटर चलाते हैं और अगर आप अपने सेंटर पर अपने कस्टमर्स को इंश्योरेंस की सर्विस प्रोवाइड कराना चाहते हैं, जैसे कि health insurance, life insurance, car insurance, bike insurance, लेकिन इन सभी सर्विस को आप डायरेक्टली अपने कस्टमर्स को प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। सबसे पहले इन सभी सर्विस को आपको अपने डिजिटल सेवा पोर्टल में एक्टिवेट कराना होगा। तो इन सभी सर्विस को एक्टिवेट कराने के लिए सबसे पहले आपको अपनी CSC आईडी से rap का एक एग्जाम देना होगा। अब जैसे आप rap का एग्जाम पास कर लेते हैं तो आपको rap का एक सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा और एग्जाम देने के 24 से 48 घंटों के अंदर आपकी डिजिटल सेवा पोर्टल में 40 से ज़्यादा सर्विस एक्टिवेट हो जाएगी। उसके बाद आप अपने कस्टमर्स को इंश्योरेंस की सभी सर्विस को आप प्रोवाइड कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको rap का रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे आपको rap का एग्जाम देना है, एग्जाम में कितने क्वेश्चन आते हैं, कैसे आपको सर्टिफिकेट को डाउनलोड करना है और कितनी आपकी फीस कटती है। तो ये वीडियो आपको एंड तक देखनी है, बीच में स्किप नहीं करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो भाई rap का रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको CSC rap की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। तो वेबसाइट पर आने के बाद रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पे आपको rap का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको अपने माउस का कर्सर लेके आना है। उसके बाद यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने डिजिटल सेवा कनेक्ट का पेज आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको अपनी CSC आईडी को एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी CSC आईडी का पासवर्ड एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ये कैप्चा एंटर करना है और नीचे आपको साइन इन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म आ जाएगा। इस फॉर्म को आपको फिल करना होगा। तो यहाँ पे आपकी जो CSC आईडी है और आपका नाम है वो ऑटोमेटिक एंटर हो जाएगा। उसके बाद आपको नीचे आना है। अब यहाँ पे आपको अपने फादर्स का फुल नेम एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी मदर्स का फुल नेम एंटर करना है। यहाँ पे आपकी जो ईमेल आईडी है वो ऑटोमेटिक एंटर हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को एंटर करना है। जैसे आप एंटर करोगे तो आपके सामने कैलेंडर ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से आपको अपनी जो डेट ऑफ बर्थ है उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जेंडर का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपने जेंडर को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे आना है। अब यहाँ पे आपको रिलीजन का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। अब जो भी आपका रिलीजन है यानी कि धर्म है उसको यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कैटेगरी का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपनी category SC, ST, OBC, general उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो को अपलोड करना होगा। तो फोटो को अपलोड करने के लिए यहाँ पे चूज़ फाइल का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके आपको अपनी फ़ोटो को अपलोड कर देना है। फोटो को अपलोड करने के बाद अब आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। अब जो भी आपकी एजुकेशन है उसको यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा। अगर आप टेंथ पास है तो आपको टेंथ क्लास को सेलेक्ट करना है, अगर आपने ट्वेल्थ किया हुआ है तो यहाँ से आपको ट्वेल्थ को सेलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद यहाँ पे आपको अपने कंप्लीट एड्रेस को एंटर करना होगा। तो यहाँ पे आपका जो स्टेट है और डिस्ट्रिक्ट है वो ऑटोमेटिक एंटर हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको अपनी ग्राम पंचायत यानी कि आपको अपने गांव का नाम एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लाइन वन और लाइन टू का ऑप्शन मिलेगा। अब यहाँ पे आपको अपने कंप्लीट एड्रेस को एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने एरिया के पिन कोड को एंटर कर देना है। एड्रेस को एंटर करने के बाद अब आपको नीचे आना है। अब यहाँ पे आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको फोटो आईडी प्रूफ का एक ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको कोई भी एक डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आप Aadhaar card, driving licence, passport, ration card या फिर आप वोटर आईडी कार्ड को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सिंपली आधार कार्ड को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने आधार नंबर को एंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने आधार कार्ड को अपलोड करना होगा और आधार कार्ड को अपलोड करने से पहले आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपके आधार कार्ड की जो मैक्सिमम साइज है वो पिचहत्तर के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और आपका जो आधार कार्ड है उसकी आपको फ्रंट साइड और बैक साइड दोनों को अपलोड करना है। आईडी प्रूफ को अपलोड करने के बाद अब यहाँ पे आपको अपने पैन कार्ड को भी अपलोड करना होगा। तो पैन कार्ड को अपलोड करने के लिए यहाँ पे आपको अपने पैन नंबर को एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे चूज़ फाइल पर क्लिक करके आपको अपने पैन कार्ड को अपलोड कर देना है। पैन कार्ड को अपलोड करने के बाद अब आपको अपनी एजुकेशन प्रूफ को भी अपलोड करना होगा। अब जो भी एजुकेशन आपने ऊपर सेलेक्ट किया था उसी एजुकेशन की मार्कशीट को आपको अपलोड करना होगा। अगर आपने ऊपर ट्वेल्थ क्लास को सेलेक्ट किया था तो यहाँ पे आपको अपनी ट्वेल्थ की मार्कशीट को अपलोड कर देना है। सभी डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के बाद अब नीचे आपको प्रोसेस टू पे का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने CSC का पेमेंट गेटवे आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको तीन सौ पचास रुपये का पेमेंट करना होगा। तो पेमेंट करने के लिए यहाँ पे आपको अपनी CSC आईडी का पासवर्ड एंटर करना है। उसके बाद नीचे आपको वैलिडेट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी CSC वॉलेट का पिन एंटर करना है और नीचे आपको पे पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप पे पर क्लिक करोगे तो आपका जो पेमेंट है वो सक्सेस हो जाएगा और आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो वही rap का रजिस्ट्रेशन करने के बाद अब आपको अपनी प्रोफाइल में लॉगिन करना होगा। तो लॉगिन करने के लिए यहाँ पे आपको rap का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको अपने माउस का कर्सर लेके आना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको अपनी CSC आईडी को एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी CSC आईडी का पासवर्ड एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ये कैप्चा एंटर करना है और नीचे आपको साइन इन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने आपकी पोर्टल ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे आपको माई डिटेल्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके आप अपनी डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको मॉड्यूल्स का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने सोलह मॉड्यूल्स ओपन हो जाएंगे। इन सभी मॉड्यूल्स को आपको एक बार रीड करना होगा और इन मॉड्यूल की जो लैंग्वेज होगी वो इंग्लिश रहेगी। तो इन मॉड्यूल को रीड करने के लिए यहाँ पे आपको लॉन्च का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है।
जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने मॉड्यूल्स ओपन हो जाएगा। इस सभी मॉड्यूल्स को आपको अच्छे से रीड कर लेना है, क्योंकि ये जो मॉड्यूल है ये आपका एग्ज़ाम क्लियर करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे, क्योंकि इन्हीं मॉड्यूल के अंदर से आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो सभी मॉड्यूल्स को कुछ इस तरीके से आपको रीड करना है। उसके बाद आपको क्लोज पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लोज पर क्लिक करोगे तो आपका जो मॉड्यूल है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसी तरीके से आपको जो नेक्स्ट मॉड्यूल है वो आपको क्लियर करना होगा। सिंपली आपको लॉन्च पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके सामने आपका जो मॉड्यूल है वो आ जाएगा। उसके बाद आपको अपने मॉड्यूल को कुछ इस तरीके से रीड कर लेना है। रीड करने के बाद सिंपली आपको नीचे क्लोज पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लोज पर क्लिक करोगे तो आपके जो मॉड्यूल है वो सभी मॉड्यूल आपको इसी तरीके से कंप्लीट कर लेने हैं। जब तक आप मॉड्यूल को कंप्लीट नहीं करोगे तब तक आप अपना एग्जाम नहीं दे पाओगे। मॉड्यूल को कंप्लीट करने के बाद अब आपको अपने एग्जाम को क्लियर करना होगा। तो एग्जाम को क्लियर करने के लिए यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। लेकिन दोस्तों रजिस्ट्रेशन करने के 24 घंटे बाद ही आप इस एग्ज़ाम को दे सकते हैं, यानी कि जब भी आप रजिस्ट्रेशन करते हैं, रजिस्ट्रेशन करने के अगले 24 घंटे बाद ही आप इस एग्ज़ाम को दे पाएंगे, उससे पहले आप इस एग्ज़ाम को नहीं दे सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो रजिस्ट्रेशन है अभी उसको 24 घंटे कंप्लीट नहीं हुए हैं। जैसे आपके 24 घंटे कंप्लीट होंगे तो यहाँ पे आपको स्टार्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप अपने एग्जाम को स्टार्ट कर सकते हैं। एग्जाम के अंदर टोटल 25 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का होगा।
लेकिन ये बिल्कुल भी सच नहीं है। पोर्टल में आपको 25 क्वेश्चन दिखाए गए हैं, लेकिन जब आप एक्चुअल में एग्जाम दोगे तो एग्जाम में आपसे टोटल 100 क्वेश्चन ही पूछे जाएंगे। तो इस वहम में आप बिल्कुल भी मत रहना कि आपसे 25 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आपसे पूरे 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और एक चीज़ मैं आपको और क्लियर कर दूं कि ये जो एग्ज़ाम होता है इसमें कभी भी रिपीटेड क्वेश्चन नहीं आते हैं। जितनी बार भी आप एग्ज़ाम दोगे आपको क्वेश्चन चेंज होकर ही मिलेंगे। तो इस वहम में भी आप मत रहना कि रिपीट क्वेश्चन मिलेंगे, मैं यूट्यूब पे कोई वीडियो देख लूँगा जिसमें लाइव एग्जाम दिखाया गया होगा और वही सेम क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हर बार rap के एग्जाम में क्वेश्चन चेंज होके आते हैं, तो इस बात का आप ध्यान रखना।
और एग्जाम में आपके कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी और एग्जाम को क्लियर करने के लिए आपको टोटल 30 मिनट का टाइम दिया जाएगा। तो आपको अपने एग्जाम को कंप्लीट कर लेना है। एग्जाम को कंप्लीट करने के बाद यहाँ पे आपको रिजल्ट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके आप अपने एग्जाम के रिजल्ट्स को चेक कर सकते हैं। अगर आप अपने एग्जाम में पास हो जाते हैं तो तुरंत ही आपका सर्टिफिकेट जनरेट हो जाता है और सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करके आप अपने सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। डैशबोर्ड में आने के बाद यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट का ऑप्शन मिलेगा। अगर आप अपने एग्जाम को पास कर लेते हैं तो यहाँ पे सर्टिफिकेट पर क्लिक करके डायरेक्ट आप अपने सर्टिफिकेट को भी डाउनलोड कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरीके से आपको अपना rap का रजिस्ट्रेशन करना है। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो डेफिनेटली यार वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है तो आप मुझे Comment कर देना। अगर आप चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो घंटा बजा के करना। फेसबुक पर वीडियो देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर कर देना।